pati patni की एक प्यार की कहानी। बस अभी एक महीने पहले की ही तो बात है। घर के पिछले भाग में माटी डालने का प्लांट्स लगाने का काम रमन और कला इन pati patni के जोड़े को दिया गया था। पहले दिन दोनों आए, दोनों ने खूब अच्छा काम किया। दूसरे दिन सिर्फ रमन आया, शायद कला बीमार होगी। उस दिन दोपहर में मेरे साथ खाना खाने के लिए मैंने रमन को बहुत आग्रह किया। कई बार उसने कहा कि मेरे साथ खाना खा लो, लेकिन वह माना ही नहीं। वह बोला, कला नाराज़ हो जाएगी, इसीलिए मैं आपके साथ खाना नहीं खा सकता हूँ। तो मैं इस बात को समझ नहीं पाया कि रमन खाना क्यों नहीं खा रहा है। तभी मैं सोच में पड़ गया। मैं बोला, अरे रमन, तुम कितना डरते हो अपने बीवी से। वह बोला, मैं डरता नहीं साहब, कदर करता हूँ उसकी, सम्मान करता हूँ उसका। मुझे उसके शब्दों पर हंसना आ गया। मैंने उससे कहा, अरे ये क्या रखा है उसमें, ना रंग ना रूप है, फिर क्यों उसके पीछे पीछे भागता है? वह बोला, कोई फ़र्क नहीं पड़ता साहब, रंग हो या ना रूप हो, रूप हो या न हो, लेकिन फिर भी वही मुझे जग में सबसे प्यारी है। मैं बोलूँ तो पूरा जोरू का गुलाम लगता है। क्या तुझे अपनी बीवी के अलावा बाकी रिश्ते महत्वपूर्ण नहीं लगते हैं? उसने शांति से जवाब दिया, देखिए साहब, माँ बाप तो भगवान होते हैं, उनकी पूजा करनी चाहिए। भाई बहन का रिश्ता तो जन्मजात होता है और दोस्ती का नाता तो सिर्फ काम या मतलब के लिए होता है। बाकी सारे संबंध मतलब के लिए ही होते हैं। अब देखिए, जैसे कि आपका और मेरा नाता भी काम और पैसे का ही है ना। लेकिन साहब, हमारी पत्नी कोई नज़दीकी रिश्तेदार तो नहीं है, वह भी अपने सारे संबंधों को छोड़कर हमेशा के लिए हमारी हो जाती है। हमारे हर सुख दुख में, हर दिन रात में, हर ऋतु में हमारा साथ देती है। आप मानो या ना मानो, पत्नी सिर्फ एक रिश्ता ही नहीं, वो कई रिश्तों का भंडार है। जय जब वह हमारी हर इच्छा पूरी करती है, हमारी देखभाल करती है, हमारा लाड़ लड़ाती है, तब वह किसी माँ की भूमिका निभा रही होती है। जब वह अपने वर्तमान परिस्थिति को समझ देती है, तब वह अपनी कमाई उसके हाथों में लाकर देते हैं। तब हमें विश्वास होता है कि उसका सही इस्तेमाल करेगी और हमारे साथ कभी बुरा नहीं होने देगी। तब आप बाप की भूमिका निभा रहे होते हो। इसीलिए मैं कहता हूँ साहब कि एक जो पत्नी होती है वो हमारा जीवन भर का साथ होती है। एक वही एक ऐसा रिश्ता है जो लास्ट में हमारे पास बच जाते हैं।
जब हमारे बारे में चिंतित होती है, जब वह हमें हमारी गलतियों को बताकर उसे सुधारने का मौका देती है, तब वह किसी बहन की भूमिका में होती है। जब वह अपनी नई नई इच्छाएँ बताती है, किसी चीज़ की मांग करती है, नखरे करती है, रूठती है, ज़िद करती है, तब वह किसी बेटी जैसी होती है। जब वह हमें कुछ नया सिखाती है, हमसे झगड़ती है, तब वह किसी दोस्त की तरह होती है। जब वह हमारे घर की दौलत और हमारे रिश्तेदारों सबकी ज़िम्मेदारी अपने सिर पर उठाती है, तब वह मालकिन की तरह होती है। इसीलिए साहब, मुझे लगता है पत्नी से बड़ा रिश्ता इस दुनिया में नहीं है। इसीलिए सभी को अपनी पत्नी की इज़्ज़त करनी चाहिए।